नमस्कार मित्रों, यूट्यूब चैनल के पुस्तक चर्चा कार्यक्रम में आपका स्वागत है। हम ये वीडियो शुरू करें, ये बातचीत शुरू करें, उससे पहले आपसे आग्रह है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर दबाएं। भारतीय जनसंचार संस्थान के महानिदेशक प्रोफेसर संजय द्विवेदी की नई पुस्तक भारतबोध का नया समय इन दिनों चर्चाओं में है। स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव के अवसर पर उन्होंने पूर्ण मनोयोग से अपनी इस पुस्तक की रचना योजना की है। वैसे तो वे सदैव ही अपने आलेखों के चयन एवं उनके संपादन से लेकर के डिज़ाइन तक में सचेत रहते हैं, क्योंकि उन्होंने काफ़ी लंबा समय लोकप्रिय समाचार पत्रों के संपादक के रूप में बिताया है, परंतु अपनी इस पुस्तक को उन्होंने बहुत लाड़ दुलार के साथ तैयार किया है। पुस्तक में शामिल उनके चुनिंदा आलेखों के शीर्षक, ले-आउट और डिज़ाइन देख करके आप इस बात को महसूस कर लेंगे। संभवतः पुस्तक को आकर्षक रूप देने के पीछे उनका मंतव्य भारतबोध के इस विमर्श को प्रबुद्ध वर्ग के साथ साथ युवा पीढ़ी के बीच में भी पहुंचाना रहा होगा। आकर्षक कलेवर आज की युवा पीढ़ी को अपनी ओर खींचता ही है। हालांकि पुस्तक के कथ्य और तथ्य की धार इतनी अधिक तीव्र है कि भारतबोध का विमर्श अपने गंतव्य तक पहुंच ही जाएगा। प्रोफेसर संजय द्विवेदी की यह पुस्तक ऐसे समय में आई है जब भारतबोध की सर्वाधिक आवश्यकता है। नई पीढ़ी के सामने भारत की वास्तविक पहचान को प्रस्तुत किया जाना बहुत आवश्यक हो गया है। यदि वर्तमान के समय में यह काम नहीं किया गया तब फिर बहुत देर हो जाएगी। स्वतंत्रता के बाद से आयातित विचारधाराओं ने भारत की संतति को भारत के स्वत्व से दूर करने के लिए अनथक प्रयास किए हैं। यह प्रयास अब तक जारी हैं। अलबत्ता अब तो भारत विरोधी ताकतें अधिक सक्रियता के साथ नई पीढ़ी को भ्रमित करने के उपक्रम कर रही हैं। प्रोफेसर द्विवेदी ने अपनी इस पुस्तक के कुछ आलेखों में इस ओर संकेत किया भी है। लेखक ने कुछ कहना था, इसलिए इस शीर्षक से लिखे गए अपने मनोगत में लिखा है इस बात को कि आज के भारत का संकट यह है कि उसे अपने पुरा वैभव पर गर्व तो है, पर उसे वह जानता नहीं। इसलिए भारत की नई पीढ़ी को इस आत्मदैन्य से मुक्त करने की ज़रूरत है। यह आत्मदैन्य है जिसने हमें पददलित और आत्मगौरव से हीन बना दिया है। सदियों से गुलामी के दौर में भारत के मन को तोड़ने की कोशिशें हुई हैं। उसे उसके इतिहास बोध, गौरव बोध को भुलाने और विदेशी विचारों में मुक्ति तलाशने के लिए सिखाया गया, उसकी कोशिशें परवान हुई। आज़ादी के बाद बौद्धिक कहे जाने वाले संस्थान, लोग, उनकी प्रेरणाएं भी ऐसी रहीं भारत के बाहर की। भारत के सत्व, भारत के तत्व को वे लोग नकारते रहे, भारत के गौरव गौरव बोध को मिटाने के प्रयास करते रहे।
इस पुस्तक में मुख्यतः दो खंड हैं, विमर्श और प्रेरक व्यक्तित्व। विमर्श में जहां भारत बोध की भिन्न भिन्न प्रकार से चर्चा है, भारत की संकल्पना पर विचार विमर्श है। इसी खंड में पुस्तक का प्रतिनिधि आलेख भारत बोध का नया समय सबसे पहले आया है। यह आलेख इस पूरी पुस्तक के विमर्श को एक आधार देता है। इस आलेख से शुरू होकर भारत बोध की सरिता विविध विषय क्षेत्रों के मैदानों में, पहाड़ों में, अरण्यों से होकर गुजरती है और विशाल सागर में जाकर के समाहित हो जाती है। वहीं प्रेरक व्यक्तित्व में लोकमंगल के संचारकर्ता नारद, युवा शक्ति के प्रेरक स्वामी विवेकानंद, भारत बोध के प्रवक्ता माधवराव सप्रे, राजनीति के संत महात्मा गांधी, भारतीयता के प्रतीक पुरुष पंडित मदन मोहन मालवीय, मूक नायक डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर, करमवीर संपादक पंडित माखनलाल चतुर्वेदी, अप्रतिम नायक स्वतंत्रता स्वातंत्र्य वीर विनायक दामोदर राव सावरकर और भारत की अखंडता के लिए प्राणोत्सर्ग करने वाले राजनेता डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के व्यक्तित्व इस पाठ में शामिल हैं, इस अध्याय में शामिल है और इनके माध्यम से भारत बोध की संकल्पना को लोगों के सामने रखने का प्रयास इस पुस्तक में किया गया है। उन्होंने अपने लेखों में भारत माता के अन्य विभूतियों का भी उल्लेख किया है, ऐसे विभूति जिनके जीवन से भारत बोध स्वतः ही हमारे मनों में उतरता है। मीडिया से लेखक का गहरा नाता है, इसलिए उन्होंने अपने कुछ आलेखों में मीडिया की भूमिका एवं उसकी दशा और दिशा पर भी विस्तार से चर्चा की है। आज के समय में नई पीढ़ी के सामने भारत की गौरवशाली परंपरा और उसकी सांस्कृतिक पहचान को प्रस्तुत करने में मीडिया महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। कुछ हद तक मीडिया ने अपने लोक मंगल के धर्म का पालन किया भी है, परंतु मीडिया के एक बड़े हिस्से पर अभी भी उन ताकतों का प्रभुत्व है जिन्हें भारत के स्वर्णिम पृष्ठ दिखाई नहीं देते, या कहें उन्हें भारत की चमकती छवि चुभती है। ऐसा प्रतीत होता है कि इन ताकतों को भारत की बदनामी कराने में, करने में आनंद की अनुभूति होती है। पुस्तक का एक निबंध चुनी हुई चुप्पियों का समय इस प्रकार की ताकतों, जिसमें खास विचारधारा के लेखक, पत्रकार और तथाकथित बुद्धिजीवी शामिल हैं, इस गिरोह के पाखंड को इस लेख से उजागर किया है। यह सब ताकतें उन घटनाओं पर चुप रहती हैं या फिर उन आवाज़ों को ही मजबूत करती हैं जो भारत को खंड-खंड करना चाहती हैं। भारत विरोधी इन ताकतों को पहचानना भी भारत बोध है। भारत के प्रति भक्ति से भरे लोग वर्तमान समय में नए भारत के निर्माण में अपना गिलहरी योगदान देना चाहते हैं, परंतु प्रश्न यह है कि भारत निर्माण के लिए करना क्या है। इस प्रश्न का उत्तर तब मिलेगा जब हम भारत को भली प्रकार से समझेंगे, भारत को मानेंगे। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सह सरकारवाह एवं भारतीयता के चिंतक डॉक्टर मनमोहन वैद्य अक्सर कहते हैं, भारत को समझने के लिए चार बिंदुओं पर ध्यान देने की ज़रूरत है। सबसे पहले भारत को मानो, फिर भारत को जानो, उसके बाद भारत के बनो और सबसे आखिरी में भारत को बनाओ। भारत को समझने की एक ऐसी प्रक्रिया है हम भारत माता के यशस्वी पुत्रों के जीवन चरित्र का अध्ययन करते हैं तब हमको ध्यान आता है कि भारत निर्माण की भूमिका में इसी क्रम में लोग आगे आए। उदाहरण के लिए मैं तीन नामों का उल्लेख करना चाहूँगा। अध्यात्म से स्वामी विवेकानंद, राजनीति से महात्मा गांधी और सामाजिक क्षेत्र से डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार। ये ऐसे ही तीन नाम हैं जो इस प्रक्रिया से भारत माता की सेवा करने के लिए आगे आते हैं। स्वतंत्रता के अमृत महोत्सव के अवसर पर भारत के स्वत्व से परिचित कराने के लिए हो रहे अनेक प्रयासों में मीडिया के आचार्य प्रोफेसर संजय द्विवेदी की यह पुस्तक भी एक महत्वपूर्ण प्रयास है। समसामयिक विमर्श पर टिप्पणियाँ करते हुए लेखक ने भारत के मूल तत्व की स्थापना करने का सचेतन प्रयास इस पुस्तक के माध्यम से किया है। निश्चित ही नए समय में यह पुस्तक पाठकों के बीच अपना स्थान बनाएगी, बना चुकी है। साथ ही वर्तमान समय में चल रहे भारत बोध के विमर्श को मजबूत करने में भी यह पुस्तक सफल होगी। चलते चलते बता देते हैं कि पुस्तक का प्रकाशन यस पब्लिकेशन नई दिल्ली ने किया है। पुस्तक में कुल दो सौ चौंतीस, दो सौ चौबीस पृष्ठ हैं और पुस्तक का मूल्य पाँच सौ रुपये है। आप अमेजन से इस पुस्तक को खरीद सकते हैं। पुस्तक एक बार फिर बताते हैं कि पुस्तक का जो कलेवर है बहुत आकर्षक है। इस तरह की साज सज्जा से सुसज्जित पुस्तकें बहुत ही कम देखने को मिलती हैं। तो मित्रों, उम्मीद है आपको ये पुस्तक चर्चा पसंद आई होगी। फिर हम किसी और पुस्तक के साथ आपसे संवाद करेंगे। तब तक के लिए आपसे अनुमति चाहते हैं। जय हिंद, जय भारत।